Hi guys, my name is Fayaz, FD mobiles में आपका स्वागत है। पिछले वीडियो में आपने देखा था T210 का वीडियो और T12X का अनबॉक्सिंग का वीडियो देखा था। जो आपने नहीं देखा तो लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, आप जाके चेक कीजिए। तो इन दोनों में से आपके लिए कौन सा बेस्ट है कि नहीं, मैं आपको वो बताऊंगा। तो आप वीडियो को पूरा देखना, एंड तक स्किप मत करना। तो चलिए हम इसका साइड बाय साइड अब ओवरव्यू देखते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको T12X का जो हैंडल का जो क्वालिटी है मैं आपको बताता हूँ। देखिए दोनों का क्वालिटी बहुत सही है। तो मैं आपको T12X का देखिए बता रहा हूँ हैंडल। ये जो कि हैंडल दिखने में बहुत बड़ा है और उसका जो बीट भी है वो काफ़ी ज़्यादा बड़ा है। देखिए मैं आपको इसको निकाल के बताता हूँ। तो ये देखिए हमारा बीट निकल चुका है। ये बीट का जो साइज़ है ये काफ़ी ज़्यादा थिक है। तो ये देखिए मैं आपको पेन बता रहा हूँ। देखिए पेन के साइज़ के बराबर ही है उसका हैंडल भी और उसका बीट भी। ये दोनों आप देख ही पा रहे होगे वीडियो में कि कितना ज़्यादा ये बीट जो है बड़ा है। ये जो कि T12X का बीट है। तो चलिए मैं इसको फटाफट से इसको अंदर डाल देता हूँ। और ये मैं आपको देखिए T12X का जो हैंडल जो है उसका साइज़ भी बहुत सही है, उसका ग्रिप भी बहुत आगे से बहुत बेटर है T12X के मुताबिक। और ये देखिए बीट, देखिए ये बीट इसका जो है बहुत ही ज़्यादा छोटा है। देखिए मैं आपको कंपैरिजन करके बता रहा हूँ। तो ये हमारा परफेक्ट निकल चुका है। ये hundred percent O S S team का ही ये है ये बीट। ये देखिए, तो इसका भी मैं आपको कंपैरिजन करके बताता हूँ। ये देखिए T12X का जो बीट है उसके बराबर भी नहीं है, ये उससे काफ़ी ज़्यादा छोटा है। पर एक बात है, दोनों देखिए आप वीडियो में जो आगे से जो पोर्शन है देखिए कितना शार्प है, दोनों का सेम ही है। जो बीट का जो टिप है वो आगे से दोनों का सेम ही है, पर साइज़ में देखिए जो T210 का जो बीट है वो काफ़ी ज़्यादा छोटा है। तो चलिए हम इसको भी अब परफेक्टली फिट कर देते हैं। और दिखने में भी देखिए ये दोनों का साइज़ जो T210 है उसका काफ़ी ज़्यादा छोटा है और T12X वो काफ़ी ज़्यादा बड़ा है। तो आपको ग्रिप में जो छोटा चाहिए तो आपके लिए T210 better रहेगा। चलिए तो मैं आपको इसका जो स्टैंड है, बीट का जो रखने का स्टैंड है उसकी भी क्वालिटी बता देता हूँ। इसका जो स्टैंड है वो देखिए प्लास्टिक का है और आधा मेटेलिक है। दोनों में टिप क्लीनर आते हैं, पर ये जो T210 है उसका जो स्टैंड है उसकी क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा सही है। देखिए उसकी जो ग्रिप है, रबर ग्रिप भी नीचे वो दी हुई है। और ये जो देखिए जो बीट रखने का जो स्टैंड है देखिए ये वो मेटेलिक में दिया हुआ है। और दोनों में टिप क्लीनर तो दोनों में ही आते हैं, बहुत बेटर क्वालिटी के ये जो टिप क्लीनर है आते हैं। पर इसका जो आप देखिए स्टैंड का जो नीचे रबर ग्रिप दिया हुआ है देखिए नीचे की तरह भी, पर इसमें T12X में नहीं दिया हुआ है।
तो उसका जो स्टैंड है T210 का वो मुझे बेटर लगा। और इसके अंदर जो वायर भी निकला हुआ है जो कि ऑटो कट सपोर्ट करता है, मैं आपको आगे के वीडियो में वो भी बताऊंगा। तो चलिए हम इसका जो T12X का देखिए आप वीडियो में देख ही पा रहे होगे कि जो इसका हैंडल कनेक्टर है वो स्क्रू टाइप मैकेनिज्म में दिया हुआ है। देखिए इसका जो हैंडल कनेक्टर इस तरह से आता है। तो ये देखिए मैं इसको अब फिट कर देता हूँ। तो हम इसका डिस्प्ले भी देख लेते हैं। इसका जो डिस्प्ले का जो साइज़ है वो भी काफ़ी ज़्यादा छोटा है और इसका ब्राइट भी नहीं है डिस्प्ले इतना ज़्यादा, मैं आपको आगे के वीडियो में बताऊंगा। पर ये देखिए डिस्प्ले जो है उसका काफ़ी ज़्यादा छोटा है। चलिए तो हम अब T210 का जो है हैंडल कनेक्टर हम देख लेते हैं। तो ये हमारा देखिए T210 है, क्लियरली यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है T210 और इसका डिस्प्ले भी T12X के मुताबिक ज़्यादा बड़ा है। और चलिए तो इसका हम हैंडल कनेक्टर है वो देखते हैं। इसका जो हैंडल कनेक्टर है प्लग एंड प्ले वाला है, आप वीडियो में देख ही पा रहे होगे। तो इसमें आप सुगुन भी फिट कर सकते हो, उसका जो सुगुन का जो हैंडल आता है वो भी इसमें फिट आसानी से हो जाएगा। तो आप देखिए वीडियो में आप देख ही पा रहे होगे कि इसका जो हैंडल कनेक्टर है बहुत ही ज़्यादा ईजी है। तो चलिए अब दोनों का हम अब डिस्प्ले का और उसका दोनों का मैकेनिज़्म है वो आप चेक कर लेते हैं। तो मैं इसको पहले दोनों बीट को हम स्टैंड में डाल देते हैं। और ये देखिए जैसे ही मैं सप्लाई दे रहा हूँ तो ये हमारी डिस्प्ले आना शुरू हो जाती है। देखिए तो ये जो T210 है हमारा वो हीट होना शुरू नहीं हो गया, पर ये देखिए हमारा T12X जो है वो 250 तक उसका टेम्परेचर इंस्टेंट हो गया है। तो ये जो T210 है वो हमारा हीट ले ही नहीं रहा है, पर उसके अंदर एक सिस्टम है, मैं आपको आगे की वीडियो में बता रहा हूँ। पर ये देखिए T210 जो है हमारा फोर टू फिफ्टी तक इसका हीट हो गया है। ये जो हमारा T210 है उसमें ऑटो कट सपोर्ट है, तो जैसे ही मैं देखिए स्टैंड उठाऊंगा वैसे ही इंस्टेंट ये हीट होना शुरू हो जाएगा। बस दो ही सेकंड में 350 में ये चला गया। मैं आपको वो भी चेक करके बताता हूँ। देखिए ये हीट होना शुरू हो गया हमारा। और देखिए सोल्डर वायर को कैसे मेल्ट करता है देखिए। तो ये जो T210 है उसके अंदर ऑटो कट सिस्टम बहुत ज़्यादा बेटर है। या आप वीडियो में देख ही पा रहे होगे कि कितना ज़्यादा हाई टेम्परेचर में हमारा इंस्टेंट ही दो ही सेकंड में ये हमारा T210 जो है पहुंच गया। देखिए मैं आपको एक बार फिर से बता रहा हूँ। और इसका देखिए डिस्प्ले भी बहुत ज़्यादा ब्राइट है।
और ये जो हमारा T12X है उसमें कोई ऑटो कट सिस्टम नहीं होता है। तो ये क्या है, जो डिग्री उसमें जो पहले से इनबिल्ट होगी, यानी आपने 240 पे ही रखा है तो वो 240 पे ही रहेगा, उसमें कम या ज़्यादा नहीं होगा। मैं आपको देखिए डिस्प्ले पे बता ही रहा हूँ। तो इसमें एक माइनस पॉइंट है कि ये ऑटो कट नहीं होता है। जो लॉन्ग टर्म पड़ा रहेगा तो अपने आप ही बंद हो जाएगा। पर इसमें क्या है कि जो T210 जो आपने देखा वीडियो में उसकी तरह से नहीं है कि वो ऑटो कट अपने आप ही हो जाएगा। पर ये देखिए ये इसका भी मेल्ट होना शुरू किया। देखिए हमारा सोल्डर वायर तो वर्क तो दोनों ही कर रहा है, उसमें जो ऑटो कट वाला फंक्शन आता है वो नहीं है। चलिए तो मैं इन दोनों में से आपको कौन सा आपके लिए बेटर रहेगा वो मैं आपको बता देता हूँ। और जो आपको JBC और सुगुन, जैसे आप हाई लेवल का काम कर रहे हो और आपको जैसे लग रहा है कि मुझे सुगुन लेना चाहिए या JBC, पर आपके पास उतने पैसे नहीं होते, तो आपके लिए T210 बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल और बहुत ही ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी रहेगा। आपको कम बजट में अच्छा सोल्डर चाहिए तो आपके लिए T12X बहुत ही ज़्यादा बेस्ट रहेगा। उसका प्राइस मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो ऐसे ही अमेजिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और, और कौन से नए टूल के बारे में इन्फॉर्मेशन चाहिए तो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करें।